तो दोस्तों मध्यप्रदेश के नई मुख्यमंत्री चुने गए है कमलनाथ और ये चॉइस कितनी खतरनाक है 1984 के दंगो के दागदार को मुख्यमंत्री चुना गया है कॉंग्रेस के द्वारा ये चॉइस कितनी खतरनाक है और हमारे लिब्रल पत्रकारों का मुखोटा हिपोक्रिसी किस प्रकार से उतर-उतर का टपक टपक कर भार आ रही है वो हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं आप देखते रहे हैं आज की तादा ख़गर तो दोस्तों आखे लिए कमलनात है कौन? कमलनात एक दिगज नेता है कॉंगरेस के बहुत पुराने नेता है जो की अब CM बन चुके हैं मध्य प्रदेश के उनका शपत ग्रहन बाकी है लेकिन कॉंगरेस की तरफ से जो फॉर्मल अनाउंसमेंट हो चुकी है वो हो चुकी है अब हम देखते हैं इनका पास्ट क्या रहा है दिल्ली के अंदर रकाब गंज नाम का एक गुरुद्वारा है 1984 में एक नवंबर का दिन था चार हजार लोगों की एक भीड जिसकों की लीड कर रहे थे कमल नाथ ये एक्क्यूदिशन्स लगाई है संजै सूरी नाम के पत्रकार जो तत कालीन इंडियन एक्स्प्रेस में काम करते थे उस समय उन्होंने कमल नाथ को अपनी आँखों से देखा था कि चार हजार लोगों के साथ ये उस गुरुद्वारे में थे जिसमें कुछ लोगों की हत्या की गई थी और उस गुरुद्वारे को जला दिया गया था ये बहुत महतपूर्ण गुरुद्वारा है सिक्खों की हिस्ट्री में यहाँ पर ये गुरुतेक भादुर सिंग का गुरुद्वारा है जो की जाने जाते हैं हिंद की चादर के नाम से बहुत ही महतपूर्ण ये गुरुद्वारा है और यहाँ पर किलिंग्स की गई थी ये रायट का एक प्लेस था जहां पर सिखों का नरसंगार किया गया था एक मॉब थी, 4000 लोग थे, वेपन साथ में थे, जिसकों की लीड कर रहे थे कमलनाथ ये आपको हम सुनवाते हैं उसी प्रत्यक्ष दर्शी संजै सूरी जो की एक पत्रकार थे उनका बयान ते खबराई की रकाव गंज गुर्दवारे थे हामला हो रहे हैं ते मैं स्कूटर लेकर उते नटिया हैं उते वेखना की उते दो सिखानों मारता सी के जला के मेरे समन गलए की थे उलाक्षा सी की एक बदी डिस्टर्विंग गल्र मैं ने डीटियल कहना चाही था बहुघ डिस्टर्विंग गल्र नटिया है क्राउट जिड़ागा है गुदवारे समन बार बार आ रहे हैं क्राऊट दे नाल कमलनाथ इंपे खलोता है तर आइ इशारा किते हैं समने वड़े ब 25 की आजे ते नाल मैं कमलनाथ नो मिले होते की हो रे हैं कि मैं पुच यह हैं ति जिम्हे वड़े कमलनाथ ते आइ इशारा कीता ऐस सारे लोग की ओस वेले रुक गए नाले करीब 10-12 गाज दी दूर थी इस तो जादा नहीं, बिल्कुल सड़क दे नाल एक पूरी पल्टन खलोती सीगी CRPF दी, नाले गौतम कॉल अडिशनल कमिशनर फुलीस को दी ओ काख नी कर रहे, ओ वेक रहे ने दो सवाल उट देने एक ते क्राउड ता ते कमल नादा की रश्टा सीगा, की अंडिस्टेंडिंग सीगी की, ही हैड कंट्रोल आफ दी क्राउड की मैं इशारा करा ते ओ मेरी गल मनन, कौन सीगी, इना दरिश्टा की सीगा दूजा, पुलीस दी की अंडिस्टेंडिंग सीगी, आसी कुछ नी करिये एक कमल नाद जह है, जिसने जो करना है नहीं करना है ऐस सवाल उट देने, ऐस सवालां ता कोई जवाब आरी दक समने नहीं आया करश जवाराज two six had been burnt alive in the compound of the gurdwar there is a group searching again and again towards the gurdwar and by the sight of them I saw Kamalaat member of parliament, congress member of parliament at one point they moved up in, Kamalaat just did this and they held back तो दोस्तों एक riot accused को CM बनाया जा रहा है जिसको अभी सुप्रीम कोट से clearance नहीं मिली है तो चलिए यह एक political party है Congress political party है वो politics खेल रही है आम मान लेते हैं लेकिन भारत के liberal पत्रकार को क्या हो गया है वो मैं नहीं समझ पा रहा हूँ रविश कुमार ने इस मुद्दे पर जो की करना चाहिए था यानि की 84 के दंगो का accused बना दिया गया है CM उस मुद्दे पर एक भी coverage नहीं की है प्राइम टाइम पर निदीर राजदान ने इस मुद्दे को एक भी बार नहीं उठाया है अविसार शर्मा ने जो की एक यूट्यूबर है उन्होंने भी इस मुद्दे पर एक भी ट्वीट नहीं किया है सागरिका घोश ने इस मुद्दे पर एक भी ट्वीट नहीं किया है ये वही सागरिका घोश है जिनोंने जूटा इलजाम लगा दिया था और उसके बाद इन्होंने इस tweet पर माफी भी मांगी थी, इन्होंने इस tweet को खुद ही जुटा बता दिया था, तो ये कितना जुट का गेम चल रहा है, राजदीप सरदेशाई ने इस मुद्दे पर सिर्फ ये कहा है कि मैंने एक interview लिया है कमल नाथ का, इन्होंने इस मुद्दे पर एक भी बार इनकी खिचाई नहीं की है, कॉंग्रेस की खिचाई नहीं की है, कि क्यूं ऐसे व्यक्ति को जो की सिखों का नरसंगार करने का कारण बना था, उसको CM बनाया जा रहा है, ये वही राजदीप सरदेशाई हैं, जिन्होंने योगी अधित्यनाथ की appointment होने पर है, इन्होंने लिखा था कि हिंदुत्व की राजनीती जीत रही है, और अब चलते हैं, बर्खादत पर एक भी tweet इस मुद्दे पर नहीं किया है, इन जीत हो रही है, इस इस प्रकार के tweet किये थे, इनकी appointment पर, लेकिन कमलनाथ की appointment पर, इन लोगों के मुँसे एक शब्द भी नहीं निकल रहा है, जब नरिंद्र मूदी को चुना जा रहा था, PM candidate तो भी इन लोगों ने आवाज उठाई थी, कि आप 2002 के दंगों के accused को, किस हिस आप से PM का candidate बना रहे हो, लेकिन Supreme Court से clean shit मिलने के बावजूद ये जो लोग आवाज उठा रहे थे, वो आज चुब बैठे हुए हैं, क्यूं चुब बैठे हैं, मेरा सवाल सिर्फ इतना है, क्यूं ये अपने बुर्खे को उतार कर fake नहीं रहे हैं, क्यूं ये बुर्खा चड़ाया हुआ है अपने मातों के ऊपर, ये मेरा प्रशन है, अब दोस्तों आपको दिखाते हैं कि सिख कम्यूनिटी का इस मुद्दे पर क्या कहना है? वागमें उन्दे कतल्याम में शामिल हों, मीडिया की अंदर ये बात तब्दे चर्चा में आई वाराज भी चर्चा में है, कमिश्नर परीस वी इस बात को माने, और विटनेस वी इस बात को माने, और घांधी प्रिवार्द तब भी बचा रहा था, का मना आपको आध भी और इस सबसे बड़ा दुखिस बात का है कि आपने कभी यह सोचा जिस गुर्दवारे पे आपने हमला किया जिस गुर्दवारे पे बारत पहानी प्याओर पे खढ़ी उपको आपने मारा ये वो गुर्दवारा है जिसने मानता के लिए इस देश की रक्षा के लिए इस देश के लोगों के धंग की रक्षा के लिए अपने आपको अपने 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 आपको इस मानता के लिए ऐची बड़ी कुर्बादी दी और कुझी ही गुरु तेहिक बादर साब ने वो कुर्बादी नहीं दी उनके साथिय ने बाई मनीद पतिदाजी बाई सदीदाजी बाई ज्याला जी कैसे लोग जिनों ने मानता के इतनी बड़ी शहादती और यह वरकार के जोस्तान है जाक्षिंगृत एक बादसाजी के धर का अगीता यहां पर संस्कार किया हूंका और आपने मानता को शर्मसाज कर दिया ऐस धसे बडी स्ञंगादय का इसे बड़ी जलात ऐसे цы दरिंदे को बचाना जिस दरिंदे के हाल बेगना और लोगों के खुं से रगए हूं और वह भी कुष्तान पने जा कर जहा पर सबसे देश की तो तस всех हौर जो जिता किक कर दाने के लिए विए तेश और नि और अंतिम प्रश्ण मैं पूछना चाहता हूँ सोनिया गांधी से क्या वो कमलनात को मौत का सौधागर कहेंगे आज ये प्रश्ण है मेरा सोनिया गांधी से तो दोस्तों आपने देखा इस वीडियो में किस प्रकार से कॉंग्रेस हिपोक्रेसी दिखा रही है सीधा सीधा प्रश्ण है कि क्यों जोतिर आदित सिंधिया को नहीं चुना गया CM कैंडिडेट क्यों एक रायट अक्यूस्ट को CM कैंडिडेट चुन लिया गया जब वो मौत का सौधागर कह सकते है मुदी को तो इस मौत के सौधागर को क्यों चुना जा रहा है सी एम ये मेरा प्रिशन है आप इस वीडियो को जाज साधा शेयर करिये और लोगों तक पहुचाए ये साथ ही साथ आप हमें ट्विटर और फेस्बुक पर फालो कर ये क्योंकि कुछ मुद्धे हम वहीं पर उठाप पाते हैं आप हमें सहयोग करना चाहते हैं तो आप पेट्रियोन.com पर हमें सहयोग कर सकते हैं कि एडर्स आपको दिखराओगा स्क्रीन पर या फिर आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा आपका एक छोटा सा सहयोग हमें अपने काम को आगे बढ़ाने में बहुत मदद करता है आपका सहयोग वांचनी है इसके बाद यदि आप हमें टुटर और फेस्बुक पर फॉलो करें तो बहुत अच्छा है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बैल आइकन को दबा लिजे ताकि आपको नोटिफिकेशन हर समय पर मिल सके आप देख रहे हैं आज की तादा खबर जहिन जय भारत